नमस्कार बहुत बहुत स्वागत हमारे चैनल में मैं हूँ शेवगरीज दुबे और आज की रेसिपी शेर करेंगे आप लोगों के साथ में उससे पहले कि आप लोगों नहीं किया तो कर लिजिए वेल आइकन को भी दबा दिए जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आप लोग पटाटो की सब्ची काफी चैस्टी लगती है तो चलिए मनाना स्टार्ट करते हैं शेव पटाटो की सब्ची जो क्या है ओनियन तो टमाटो ग्रीन चिली शेव मोटा वाला पटाटो जो इसको आमने वाल लिया है और छील के अकलिया है और देखिए उबलववा पटाटो है और क्यूप टमाटो जो टमाटो को हमने क्यूप काट लिया है तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं तेल लिया हमने 40 ग्राम ओल गालिक 10 ग्राम और जीरा 10 ग्राम ओनियन 50 ग्राम चॉप ओनियन इसी तरीके से ब्राउन हो जाने चीए फर्म ग्रीन चिली डालेंगे 10 ग्राम चॉप करी हुई हरी मर्ची टमाटो डालाने 40 ग्राम हल्दी 8 ग्राम 1.5 टी स्कून राचिली पाउडर 8 ग्राम 1.5 टी स्कून चिचिन किंग मसाला 8 ग्राम नमग 7-8 ग्राम स्वादन उसार कॉरेंडर पाउडर 8 ग्राम और गरम से 8 ग्राम 6-8 ग्राम कस्मीरी मिर्ची कस्मीरी मिर्ची कस्मीरी मिर्ची डाली हमने 7-8 ग्राम और ठोड़ा सा पानी लिया हमने पानी जुरिया करीब 1500 ग्राम और यह आलू डाल देंगे आलू हमने लिया है 10-12 पीस और जो हमारी सब्ची बनेगी वह 300-300 ग्राम की टमाटो जो काटके रखाता है एक टमाटर थोड़ा सा पानी वह डालेंगे और इस तरीके से पकने देंगे और थोड़ी सी धनिया नवक का खास द्यान रखें नवक कम डाल लाएं कि उसे में भी नवक होता है तो नवक का जरूर ध्यान रखें श्यों के अंदर नवक होता है और हमने चलिए हमारी सब्ची रेडी पटा-फट बन के तियार हो जाती ह है श्यों पटाटो की सब्ची और इस तरीके से आप लोग बड़े आसानी से बना सकते हैं और हमारी सब्ची रेडी और हमने जूलियन अद्रग डाला थोड़ा सा तो हमारी रेसिपी अगर आप लोग अच्छी लगी तो लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोग पटाटो की सब्ची कैसी लगी और चैनल अगर आप लोग ने सब्च्राइब नहीं किया तो कर लेजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए जब दिए वी दना है वीडियो डाला है दो का लाइस में अगर आप लग ना बनाता है तो अस की लिंक देंगे जाकर चेक कर लेजिएगा तैंक यू दन्न बाद